गुरुग्राम के बादशापुर में तेन दुआ करीब तीन घंटे तक तांडव मचाता रहा। कभी किसी के आंगन में तो कभी किसी की छट पर नजर आया। इस दौरान एक शक्स को घायल भी कर दिया। लोगों में डर इतना था कि कोई आस पास नहीं भटक रहा था। भागता हुआ तेंदुआ एक दुकान में जाकर बैच गया। सलून के मालिक ने सूजबुच दिखाते हुए तेंदुआ को दुकान में ही बंद कर दिया। इसके बाद सूचना मिलने पर पुलिस और फॉरस्ट आफिसर मौके पर पहुचे और तेंदुआ को पकड़ कर जंगल में छोड़ दिया गया। आननाइन टीवी के लिए गुरुग्राम से प्रवीन शर्मा के साथ अनुसिंग की रिपोर्ट।